भई जिस घर में कमाने रात में चूला जलेगा कि नहीं नहीं पता हूँ अपने बच्चे को स्कूल कैसे भेजेंगे नई सिक्षा नीती जो इस देश में लागू की जा चुकी है वो सारुजनिक सिक्षा को पूरी तरह बरबाद कर चुकी है सब खताम है विश्च गुरू बनने का दावा और गुरू रहेगा ठेके पर और सिक्षा के लिए एजिंडा ऐसा है कि उसमें वो सिक्षा एक ऐसी चीज है जिसमें सबसे ज़्यादा चुनावती देने का माददा है तो दो अस्तर पर वो लोग सिक्षा पर हमला कर रहे हैं पहला वो जो इस बिंदूओं में भी है कि भई सिक्षा सब तक सहुलियत से पहुंचे घर के करीग तक स्कूल हो और स्कूल में ऐसी सुविधाएं हो कि जिसके घर में कुछ भी न हो वो भी अपने बच्चों को पढ़ने भेज सके तो सरकार का काम इतने स्कूल, कॉलिज और विश्वद्याले बनाने थे जिन से हर गरीब, कमजोर, मजलूम, वन्ची, शुर्शित की बच्चों को सिक्चा मिले और जब सरकार का काम स्कूल, कॉलिज भी शुद्याले बनाना था और आप ऐसे वक्त में रहे हूं जहां सरकार के वो सोचाले और देवाले बनवा रही है नई सेक्षा नीती पर वो प्राउधान कर रही है कि 3,000 से कम विद्यारते जिन भी स्कूल और दिगरी कॉलेजेशं में वो संख्या जाता है तो जहां वो स्कूलों में विद्यारती कम होंगे हम उस स्कूलों को बंद करेंगे और और नियू एजूकेशन पॉलिसी में क्लोजर और मर्जर की पॉलिसी लाएगे यानि कि मा लेजिए इस गावं में और पहले काम हुआ अगोश स्कूलों के लियार से तीन किलोमीटर तक की रेंज में कोई इस प्राइमरी स्कूल होना चाहिए अब यह कह रहे है कि अगर वो तीन किलोमीटर के बास वाले अगर स्कूल में विद्यारती पूरे नहीं है तो इस स्कूल को दूसरे स्कूल के साथ मर्ज कर दिया जाएगा यानि अगर विद्यारती कम है तो इस स्कूल की बज़ा वो स्कूल में पढ़ाई होगा दो या तीन स्कूल मिला करके अगर उनका तीन हजार का नंबर पूरा होगा तब वो एक स्कूल चलेगा तो मर्जर की पॉलिसी है और दूसरी तरफ नई सिक्षानीती क्लोजर की पॉलिसी ले आई है कि मा लीजी अगर बहुत दूर तक कई स्कूल मिला करके पूरे नहीं हुए तो उन्हें स्कूलों को क्लोज कर दिया जाए तो ये क्लोजर और मर्जर की पॉलिसी स्कूल पर लग नहीं हो रही है अब जैसे एक आकड़ा मैं देता हूं नई सिक्षानीती के तैद अगले बीस साल में अगले बीस साल में इस देश में जो अब तक 45,000 सरकारी डिगरी कॉलेज हैं उन्हें कम करके 15,000 पर लाना है ये उसका थे है यानि एक देश यवा के बढ़ता है अपनी आजादी का अमृत महुत सो मना रहा है हर घर तिरंगा हर हाद तिरंगा जाने क्या क्या कर रहा है उस देश को तो ये चिंता होनी चाहिए कि क्या हर बच्चे की पहुंच तक स्कूल खुला के नहीं और अगर खुला है तो उसमें और ऐसे कौन सी सुविधाएं दी जाएं इमारत पच्चे पढ़ रहे हो स्कूल अच्छे बने नए स्कूल खोले जाएं वहाँ नई सिच्चानिती कह रही है कि अगले 20 साल में 45,000 डिगरी कॉलेज को कम करके क्लोजर मर्जर की पॉलिसी की तद 15,000 पर किया जाएगा हम ऐसी चुनोती में खड़े नई सिच्चानिती कह रही है कि आपके 3 grade के institution होंगे grade C का institution 1 व्यवस्था का हम लोग इसका विरोद करते है मनुस्ष्मर्ति का विरोद करते है अब आप देखिए पढ़े लीकिए लोग जिब जाती वादी होते हैं सामंती होते हैं तो कैसे व्यवस्था में वोड़ बेवस्ता शामिल कर रहे हैं विश्व विद्याले भी तीन प्रकार के होगी उच्च सिक्षा तीन प्रकार के होगी पहली ग्रेट सी की होगी जो निम्नस्तर की होगी उसका सारा पैसा सरकार देगी और उसमें गरीब कमजोर मजलूम के बच्चे पढ़ेंगे तो सरकार पैसा देगी तो आप इसका जो प्रावधान है न मैं इसमें कुछ चीजें जोड़ दू सर कि अधिर जी इसमें आपने का फेलोशिप दी जाए और मैं कह रहा हूँ कि पिछले आठ साल का आखड़ा निकाल कर अगर आप देखेंगे तो जो पहले से फेलोशिप मिल रही थी वो फेलोशिप बंद हो गई है या तो कम कर दी गई है S.C.H.T. O.B.C. ती माइनॉर्टी चारों को जो फेलोशिप मिलती थी और उस फेलोशिप को कम कर दी आ गया बंद कर दी आ गया और पता है हमारे अनुझ लोग जब शोद करने पहुँचे रहे वो जब जाते कि फेलोशिप आई नहीं तो कहते है सरकारत पास पैसा नहीं है छह मह Emmanuel से फेलोशिप नहीं आई तो जहां नई fellowship देने चाहिए हम लोग fellowship नहों दे तो याद पहुंची नहीं पाई घर में तो पैसा ही नहीं होता है कि वो higher education के लिए बैश सके तो जब एक fellowship आती है तो किवल एक बच्चा नहीं पढ़ता है वो दो चाहर भाई बहनों को भी पढ़ा लेता है कोई अगर घर की लड़की है तो वो दो-तीन बहनों को अपने घर में पैसा दे करके पूरे अर्ध में उस्ता पतलती है और पढ़ाई के वो यह नहीं है हमारे याद तो हिंदी में कविता लिखिये गई कि भोखे भजन नहों पाला लेलो अपना कंटी माला तो हम लोगो भजन की बात नहीं कर रहा है हमारे यह यह दिक्कत है कि अगर पेट में अन नहीं है तो पढ़ाई भी नहीं होगे और हमारे यह ड्रॉप आउट रेशियो जो आपकी पॉइंट में है उसमें नई सिक्षानी भी चिंता तो करती है शुरुआत के दूसरे तीसरे ध्यारी और कहते हैं कि हम यह ड्रॉप आउट रिश्यो कम करेंगे कैसे कम करेंगे इसका कोई आखड़ा होने देती है भई जिस घर में कमाने रात में चूला जलेगा यहीं नहीं पता हूँ अपने बच्चे को स्कूल कैसे बेजेंगे तो सिक्षा कई चीजों से जुड़ी होती है इसलिए फेलोशिप अगर मिलती है तो पूरे परिवार की अर्थ में उस्ता बदलती है और वो चिंता आपके पॉइंट में भी है मैं इसका समर्थन करता हूँ तो नई फेलोशिप क्या देंगे ये लोग हम तो ये बात कहें जो था पहले क्या होता था ने हम लोग मांग करने जाते हैं जैसे ये 22. मांग है मेडल कमिशन की चालू चलू संसाय है जिसमें दो लागू या 38 मांग है कि अगर ये लागू हो जाया तो जो लागू है हम वही नहीं बचा पा रहे हैं नया लागू क्या कराएं ये मेरे थोड़ा अलू चना है जो लागू है अल्री जैसे स्कूल बंद हो रहे हैं नई शिच्छाणी की करिया है तो सिक्षा पर सबस्यादा हमला यह किया जा रहा एक लोजर मर्जर ग्रेट सी ग्रेट सी में उनके गरों के बच्चे पढ़ेंगे उसका पैसा सरकार देगी लेकिन वाना सिक्षा होंगे ना उसको फंड बिलेगा ग्रेट बी के इंस्टिटूशन वो होंगे सेमी गवर्बे कंड दिया जाएगा यानी आप बीसन मेकिंग भी ओटोनमास होंगे और आप financially भी autonomous हो रहेंगे वह इसका मतलब क्या है आप सारा पैसा खुट generate करिए और जब grade A यानि टॉप की universities होंगे तो सारा पैसा खुट generate करना होगा तो उस grade A के institution की fees क्या 10 लाग नहीं होगा जब सारा पैसा वहाँ खर्च करना है तो यह है विश्व विद्यालियों की नई भी one व्योस्त था जो नई सििक्षानित की जर्यः इस देश पर लागो कर दी गए और यहाद दीखेगा नहीं सिक्षा पर बाबा साब से लेकर कि पूरा समाजी नहीं का संगर्ज सिक्षा का संगर्ज सै फूले साब से लेकर से अबित्री भाई फूले फातिमा शेख ड्र रम्बेटकर शाहूजी महाराज अखबार मिकालने के लिए पैसा दे रहे हैं पढ़ने के लिए पैसा दे रहे हैं हम जानते हैं कि अगर डॉक्तर रम्बेटकर कोई बहुत बड़े नेता मिनिश्टर और प्राइम मिनिश्टर मुख्यमंतरी नहीं थे वो एक इतने बड़े विचारक और दाशनिक है और इतने किताबें लिखती हैं कि आने वाले कई पीडियों तक जब भी संगर्ष की जबरत पड़ेगी तो हिम्मत आपको डॉक्तर रम्बेटकर फूले वो पेरियार से मिले हैं तो सिक्षा तो ये काम करती हैं और इसलिए मैं किवल बात यहीं ख पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे अब आपके विजयर में पैसा है आप शहरों में रहने वाले लोग हैं आपके घर में कोई पढ़ा लिखा था आप कोचिंग इस्टिटूट में भेजिए आप जो बड़े-बड़े शहरों भेजिए अच्छी नोश्टिम पढ़ाईए तो नई सिक्षा नीती ने जो ग्रेडेट ऑटोनॉमी बोर्ड आफ गवर्नर्स बोर्ड आफ गवर्नर्स का मतलब केवल यह हो गया कि 50% decision making में non-education background की लोग रहेंगे यानि decision को लेगा कोई सांसत विजायक मंत्री उसमें रखा जाएगा और वो फिर अपने political mileage के लिए हम लोग उन पीडियों से निकल कर आए कि घर में अगर दो रुप्या बचता था तो घर में चुनाई और पुदाई नहीं होती थी बच्चे की फीज दी जाती थी महिलाएं घर का गहना गिरवी रख करके पुरुष जमीन गिरवी रख करके अपनी पहली पीड़ी को आए ताकि पढ़ ले गया अगर बच्चे तो पीड़ियों का मुस्तक्बिल बदल जाएगा नई सिक्षानीति ने वो रास्ता बंद कर दिया है कि कोई गरीब कमजोर मजलूम के बच्चे किसी अच्छे डियू जेनियू में पहुँच पाएंगे और विश्वद्यालियों पर हमला किया जा रहा है, फीस पढ़ाई जा रही है, सीटे घटाई जा रही है, एन एफस किया जा रहा है, अब आप बताइए, रिजर्वेशन बहुत बाद में आया, अभी प्रोफिसर नहीं मैं यह को आण दे दू, बाद खतम कर रहा हूँ यह पे, दिल्ली विश्व द बाद में का दावा और गुरु रहेगा ठेके पर, ठेके पर प्रोफिसर और गुरु विश्व गुरु, तो नए सिक्षा नहीं ती के जरिये, मैं एक उधान आखरी दे करके, दिल्ली विश्व दियाले में बानवे कॉलेज है, बानवे कॉलेज में बानवे प्रिंसिपल ह 22 और मैं दावे से कह रहा हूँ कि एक या दो प्रिंसिपल अपरवाद छोड़ दीजिए, तो 92 में से 90 प्रोफिसर अपरकाष्ट के है, कौन सा विश्व देल है यह, 2021 तर नव केवल कुल पति, जो प्रोफिसर हैं वो भी सी के थे, तो हमारे लोग को भी पहुँच भी नही तो मुखस से जायते ब्राह्मण बाहुर नाम चत्री है, सारा उने के पास है, वही सारे वो चिपदों पर बैठे रहे हैं, सिक्षा को इस तरह खापन कर दिया है, हमारे लोग को पहुँचे नहीं, और आप तहरे हो, मेरिट EWS रिजर्विशन आ गया, और पूरे पूरे अ स्थान ही ऐसे अड़े थे, जहां केवल आरक्षण को काली दी गए, अपमानिक किया गया, भीख है, बैसाकी है, और EWS आ गया तो वो क्या था, 35 नमबर सिडूल कास्ट की मेरिट जा रही है, और तीन नमबर EWS की मेरिट जा रही है, यानि सिडूल कास्ट से 15 गुना नीचे मेरिट तो तुम्हारी थी, और तुम हमें कहा रहे थे कि हम मेरिट धारी नहीं है, ये एजूकेशन ने किया, और एजूकेशन ने ऐसी पुड़ियां पैदा के हैं, जो आँख में आँख डाल करके सवाल पूछ रही है, और भीम सलसल में, या ऐसे इतने भी लोग, वो एक डिगरी चाहिए, इंटायर पुलिटिकल साइंस में फेट डिगरी होगी, तब आप प्रदान मंत्री बनेगे, आपको सिक्षा मंत्री बनना है, आपकी बारहमिक डिगरी तक फेट होनी चाहिए, आप जूड बोलिए, तो डिगरियों को, जो हमारी तो ताकट डिगरिय पाया कियों, तो हमारे लिए लड़ रहते हैं, तो सिक्षा तो वो काम करती है, चेतना पैदा करती है, क्राम दिगर काम करती है, इसलिए दूसरा काम इस समय देश में किया जा रहा है, पहले तो सिक्षा को नई सिक्षा निट के नाम पर बरबाद किया जा रहा है, दूसरा सिक्षा को बदनाम किया रहा है, उसको बील हे जिति हमाई. आप गाओं में जाए, आप पढ़े लिखे आँ, तो लोग आप पर हस रहे हैं, पढ़े लिखे हैं, तो चुनाव क्यों ने जीत रहे हैं? हमारा तो दद्धिकार भी चुनाव जितवा लेता है. तो सिक्षा को बदनाम किया जा रहा है ताकि आप बचों को पढ़ाएं नहीं और फिर कल को कोई उसे दंगाई बनाने यह सलिए मैं अपनी बात यही खत्म करते हुए नई सिक्षा नीती पर इस देश वो तो क्रांती हो जानी चाहिए थी वो तो भरबाद कर चुका स्कूल कॉलिज बिश्विद्याल है इन सभी 22 मागों से समर्थन जगाते हुए मैं अपनी बात को खत्म करूँगा मुझे बोलने का मौका दिया आपने बहुत बहुत धन्यवाद जै भीम जै मंडल सम्विधान सिंदाबाद उल्गुलान सिंदाबाद इंकलाब सिंदाबाद